Hello students, welcome to the video. I know कि आप लोगों में से बहुत सारे बच्चे थंबनेल को देखकर आए होंगे कि क्या आप लोगों ने सच में जो Even and Odd Number का कॉन्सेप्ट पढ़ा है वो अधूरा है या नहीं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप वीडियो के एंड तक बने रहिए, आपको आपके सवाल का जवाब ज़रूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं Even नंबर से। तो Even नंबर की डेफिनेशन हमसे कह रही है, a number which is divisible by two and generates a remainder of zero is called an even number. और थोड़े सिंपल वर्ड्स में देखते हैं तो लिखा हुआ है, a number which is completely divisible by two is called an even number. इस, इनका क्या मतलब हुआ? तो इन डेफिनेशंस का मतलब हो रहा है कि कोई एक ऐसा नंबर जो कि डिविजिबल हो टू से और रिमाइंडर दे रहा हो जीरो का, ठीक है। और यहाँ पे देखें तो यही बात दूसरे शब्दों में कह रहे हैं कि कोई भी नंबर जो कम्प्लीटली डिविजिबल हो टू से उसको हम Even नंबर कहेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे हो गया two, four, six, eight, ten, zero, forty eight, fifty और भी कई सारे हो सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता ही है ये सभी नंबर टू से कम्प्लीटली डिविजिबल हैं, रिमाइंडर में जीरो ही आता है। अच्छा, स्कूल में या फिर कोचिंग्स में आपने पढ़ा होगा तो मैक्सिमम जगह पे इतना ही पढ़ाते हैं, यही उनके हिसाब से कॉन्सेप्ट है, डेफिनेशन बताई, एग्जाम्पल बताया, हो गया खत्म। पर यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, चलिए देख लेते हैं क्या है। तो सबसे पहले प्रॉपर्टीज़ ऑफ Even नंबर देखते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी है the sum of two even numbers is an even number. मतलब अगर हम दो Even numbers को जोड़ते हैं तो जो हमको सम मिलेगा, सम की वैल्यू आएगी वो भी Even ही आएगी। जैसे एग्जाम्पल हमने टू और फोर को जोड़ा, दोनों ही Even है, तो इसका आंसर क्या आया सिक्स, जो कि खुद में एक Even है। दूसरा एग्जाम्पल देख लीजिए, eight plus four is equal to twelve, तो ये भी एक Even नंबर है। चलिए दूसरी प्रॉपर्टी देखते हैं क्या बोल रही है। दूसरी प्रॉपर्टी कह रही है कि an even number is completely divisible by two and leaves the remainder of zero. अच्छा, ये एग्जाम ये जो है ना डेफिनेशन ही है, और यहाँ पे डेफिनेशन सही है, ये चीज़ अपन प्रूफ कर सकते हैं। कैसे? एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल हमने ले लिया एट, एट हमें पता है Even नंबर है। अब एट को मैंने टू से डिवाइड किया तो मेरे पास कितना आया फोर, तो ये फोर क्या है, ये है क्वोशेंट, और रिमाइंडर यहाँ पे कितना बचेगा जीरो। अच्छा, अगर आप में से कोई छोटी क्लास का बच्चा देख रहा है जिसको रिमाइंडर एंड क्वोशेंट का कॉन्सेप्ट नहीं पता है, तो मैं उसके लिए इसे थोड़े से मैं बता देता हूँ कि देखो बेटा, जिस नंबर को हम डिवाइड करते हैं ना तो उसको हम डिविडेंड बोलते हैं, और ये इस डिवीजन के अंदर रहता है। और जिस नंबर से डिवाइड करते हैं उसको हम डिवाइजर बोलते हैं, जैसे जो इस केस में टू है। तो जब हम टू से एट को डिवाइड करेंगे तो फोर टाइम में जा रहा है, तो ये जिस फोर टाइम में जा रहा है वो होता है क्वोशेंट, कितनी टाइम में कटा या कितनी टाइम में गया। तो यहाँ एट माइनस एट जीरो, तो ये जो बचा है नीचे वो रिमाइंडर है। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। तीसरी प्रॉपर्टी यहाँ पे कह रही है an even number ends with zero two four six और एट। मतलब जो Even नंबर होगा ना, ये तो अभी हमने सिंगल डिजिट्स के नंबर देखे, जैसे कि ये टू डिजिट का है या फिर थ्री डिजिट फोर डिजिट के लेते हैं, तो उनका जो वंस प्लेस पे डिजिट होगा वो या तो जीरो होगा या टू होगा या फोर होगा या सिक्स होगा या एट होगा। तो जैसे एग्जांपल देखो फोर्टी टू, तो इसके वंस प्लेस पे टू है जो किसमें से है। सिक्सटी फोर एक Even नंबर है जिसमें फोर है वंस प्लेस पे, इसमें से है। जीरो है इसमें एट्टी में, तो यहाँ पे भी देखो यहाँ पे जीरो है। और ये नाइन नाइन फोर एक Even नंबर है थ्री डिजिट्स का, ये भी फोर पे ख़त्म हो रहा है, वंस प्लेस पे फोर है जो कि इसमें से है। तो Even नंबर के कॉन्सेप्ट में यही है, ये हमने डेफिनेशन देखी यहाँ पर।
ये वाली डेफिनेशन है, आप कोई भी लिख सकते हो, दोनों एक जैसी हैं, दोनों में बराबर मार्क्स मिलेंगे। और ये इसके एग्जाम्पल और ये तीन प्रॉपर्टी। तो चलिए अब हम ऑड नंबर को देख लेते हैं, क्योंकि अब आप लोग EVEN नंबर पढ़ चुके हैं तो आपके लिए ऑड नंबर पढ़ना काफ़ी ईजी होगा और समझना भी, क्योंकि थोड़ा सा ही डिफरेंस है दोनों में। तो चलिए देखते हैं डेफिनेशन ऑड नंबर की। ऑड नंबर की डेफिनेशन कह रही है a number which is not divisible by two completely and generates a remainder of one is called an odd number. ये बात ध्यान रखना कि जो EVEN नंबर होता था उसमें रिमाइंडर था जीरो और वो कंप्लीटली डिविजिबल था। बस ऑड नंबर को हम देखते हैं तो ये कंप्लीटली डिविजिबल टू से नहीं है, और दूसरी चीज़ ये रिमाइंडर देता है हमेशा वन का, ठीक है। अगर हम दूसरे और सिंपल शब्दों में कहें तो ये कह सकते हैं the number other than even numbers are called odd number. मतलब अगर हम एक कप लेते हैं, उसमें हमने नंबर भर दिए रैंडमली, तो अगर हम उसमें से सारे नंबर्स को निकाल लेते हैं जो कि EVEN होंगे, तो जो नंबर बचेंगे वो ऑड बचेंगे, ठीक है। इस लाइन का मतलब ये है, पर आप डेफिनेशन ये याद रखें तो बेटर रहेगा, ठीक है। ये बस याद करने के लिए। तो एग्जाम्पल देखो ऑड नंबर के, one three five seven nine eleven ninety nine fifty five twenty one और भी कई सारे हो सकते हैं, क्योंकि इनको अगर आप टू से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर हमेशा वन ही आएगा। चलिए इसकी प्रॉपर्टीज़ देखते हैं ऑड नंबर की। तो पहली प्रॉपर्टी वही सम प्रॉपर्टी है। तो क्या बोल रही है, the sum of two odd numbers is an even number. मतलब अगर हम दो ऑड नंबर को जोड़ते हैं तो हमको मिलेगा EVEN नंबर। जैसे इस एग्जांपल में देखो वन और थ्री दोनों ही ऑड नंबर हैं, पर हम उनका सम करते हैं तो फोर जो कि EVEN नंबर है। यहाँ पे five plus nine equal to fourteen, ये भी EVEN नंबर है। अब यहाँ पे ये बात समझने वाली है कि हमने अगर दो EVEN नंबर का सम देखा था जब पिछले अभी थोड़ी देर पहले, तो वो भी EVEN आ रहा था, और ऑड नंबर का सम कर रहे हैं तो वो भी EVEN आ रहा है, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना। और दूसरी प्रॉपर्टी है डेफिनेशन वाली, an odd number is not completely divisible by two and leaves the remainder of one. मतलब अगर किसी ऑड नंबर को हम टू से डिवाइड करेंगे तो हमको रिमाइंडर में वन मिलेगा। ये देखिए टू से मैंने फिफ्टीन को डिवाइड किया, इस तरफ से देखिए इस तरीके से, तो टू सेवन या फोर्टीन माइनस किया फिफ्टीन में से फोर्टीन को तो वन रिमाइंडर आया, ठीक है। और अब देखो यहाँ पे an odd number ends with digits one three five seven nine, तो यही कहानी है जो अभी EVEN के लिए देखी थी। तो ऑड के लिए ये क्या है कि अगर हम किसी ऑड नंबर को देखें तो उसके जो वंस प्लेस पे होगा तो ये डिजिट्स होंगे। जैसे एग्जांपल देखो यहाँ फिफ्टीन लिख रखा है, ये मैंने, ये फिफ्टीन है, फिफ्टीन पे ही देखो वंस प्लेस पे फाइव है, और अगर ये हम सेवेंटी सेवन है, ये दिख नहीं रहा होगा आपको, तो ये जो नंबर है सेवन वंस प्लेस पे, तो ये भी इन्हीं में से है। आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब एक चीज़ और देख लीजिए यहाँ पे, आप लोगों ने अगर नंबर लाइन के बारे में सुना है तो बहुत अच्छी बात है, पढ़ा है तो और भी अच्छी बात है, अगर नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं। नंबर लाइन एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है, हम ड्रॉ कर लेते हैं, उस पर क्या करते हैं हम नंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे हम होल नंबर कहाँ से शुरू होते हैं, जीरो से, तो मैंने जीरो से रिप्रेजेंट कर दिया, जीरो से स्टार्ट करा, zero one two three four five six. तो अब यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि नंबर लाइन पे जो नंबर्स रहते हैं वो अल्टरनेट रहते हैं, मतलब EVEN एक होगा तो उसके बाद ऑड, फिर EVEN, फिर ऑड। जैसे कि यहाँ देखो जीरो EVEN है, फिर वन ऑड, फिर EVEN, फिर ऑड, फिर EVEN, फिर ऑड। आई होप कि ये क्लियर हो गया होगा। तो स्टूडेंट्स अब तक जो आपने EVEN एंड ऑड नंबर का कॉन्सेप्ट देखा है वो सिक्स्थ क्लास तक के लिए ओके था। एंड I know कि सिक्स्थ क्लास क्या सेवन्थ एट नाइन टेंथ अभी जो भी बच्चे देख रहे हैं उनमें से 90% बच्चों ने यही पढ़ा है और उनको लगता था कि Even and Odd Number का कॉन्सेप्ट बस यहीं तक सीमित है। पर प्यारे बच्चों, ऐसा कुछ नहीं है। आपको अब बताने वाला हूँ कि आपने क्या अधूरा पढ़ा है। तो चलिए देखते हैं उस कॉन्सेप्ट को। जितना मुझे पता है, ये जो कॉन्सेप्ट मैं बताने वाला हूँ ये मैक्सिमम जगह पे नहीं पढ़ाया जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि हर जगह नहीं पढ़ाया जाता है, पर मैक्सिमम जगह पर नहीं पढ़ाया जाता है। तो चलिए देखते हैं। इस कॉन्सेप्ट को मैंने नाम दिया concept for students of higher classes, मतलब सिक्स्थ क्लास के ऊपर के बच्चों के लिए। तो इससे पहले कि हम कॉन्सेप्ट देखें, दो सवाल मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या माइनस थ्री एक ऑड नंबर है? Is minus three an odd number? Is minus eight an even number? तो बताइए ये ऑड है माइनस थ्री या फिर माइनस एट Even है कि नहीं? आपके दिमाग में अगर ये सवाल अब तक नहीं आया तो आ जाना चाहिए था, पर कोई बात नहीं। चलिए इन सवालों के साथ हमको देखते हैं कॉन्सेप्ट आगे का। तो अब Even नंबर की एक नई डेफिनेशन बताने जा रहा हूँ जो कि अपने आप में कंप्लीट है, ठीक है। पिछली वाली जो हमने डेफिनेशन देखी थी वो थोड़ी सी इनकम्प्लीट थी, तो चलिए देखते हैं क्या बोल रही है। इस डेफिनेशन में लिखा हुआ है एनी इंटीजर, ये इंटीजर शब्द को थोड़ा ध्यान देना है ना। Any integer which is divisible by two completely and leaves a remainder of zero is called an even number. अगर आपने ध्यान दिया हो मेरे शब्दों पर तो आप ये पाएंगे कि इस डेफिनेशन में सिर्फ इंटीजर शब्द जुड़ गया है नंबर की जगह पर, बाकी सब सेम है। तो हाँ, ये इंटीजर की वजह से ही कंप्लीट हुई है। अगर आपको इंटीजर का मतलब नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, ये भी नंबर सिस्टम का एक पार्ट है, नंबर्स का एक ग्रुप होता है। तो इंटीजर समझ लो क्या है। इंटीजर एक ऐसा डिब्बा समझ लो जिसमें कुछ नंबर आते हैं, सभी नंबर्स में से, रियल नंबर्स में से कुछ नंबर इंटीजर होते हैं। तो वो क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ये देखो। रियल नंबर जो है वो माइनस इन्फाइनाइट से प्लस इन्फाइनाइट तक होते हैं। तो इंटीजर के केस में भी वही है, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच के जो नंबर हैं वो सभी इंटीजर हैं। बस शर्त क्या है कि इसमें फ्रैक्शनल नंबर नहीं होने चाहिए, जो कि पॉइंट वाले होते हैं या कह लो डेसिमल वाले होते हैं, जैसे two point five, two by three, ये नंबर नहीं होने चाहिए, बस यही है। तो माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी नहीं समझ में आ रहा है अगर आपको, तो ये लिमिट हैं, मतलब इन अभी आप कहाँ तक काउंट करोगे। अगर आप वन से स्टार्ट करते हो काउंट करना तो आप लाख, करोड़, खरब, अरब ये सब आप करते जाओगे तो ख़त्म थोड़ी ना होना है कभी काउंटिंग। तो इसलिए इसको इन्फाइनाइट बोल दिया है कि इसकी कोई लिमिट नहीं है, इन्फिन-, इन्फिनाइट, ठीक है। तो वापस आते हैं इंटीजर की डेफिनेशन पे। तो मोटे-मोटे शब्दों में हम कह सकते हैं कि all real numbers excluding fractional number are called integers. तो इसका मतलब अगर मैं सिंपल शब्दों में कहूँ तो माइनस के मतलब नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही नंबर को इंक्लूड होंगे इंटीजर्स में, ठीक है। जैसे कि हम पॉजिटिव में ले रहे थे ना Even फिफ्टी फोर्टी टू, तो माइनस के जो नंबर होंगे, नेगेटिव के जो नंबर होंगे minus eight, minus ten, minus hundred, तो ये भी Even में काउंट होंगे। अगर आपसे कोई सवाल ये पूछे कि बताओ बेटा minus two hundred even number है कि नहीं, तो आप अब आप बता पाओगे कि हाँ माइनस टू हंड्रेड एक Even नंबर है, ठीक है। तो ये हैं Even नंबर के कुछ और example, minus eight, minus ten, zero, minus hundred. अगर आप ये सोच रहे हो कि माइनस एट को हम डिवाइड कैसे करेंगे, तो कुछ नहीं है, जैसे सिंपल आप डिवाइड करते थे एट को वैसे ही करना है, बस माइनस का साइन एज इट इज़ यहाँ लगा देना। तो टू से मैं अगर डिवाइड कर रहा हूँ एट को तो फोर टाइम्स में जा रहा है और माइनस का माइनस इधर आ गया, ठीक है। ऑड नंबर की डेफिनेशन देखो, ऑड नंबर की डेफिनेशन बोल रही है any integer which is not an even number is called an odd number. वही कि जो इंटीजर इवन नहीं है वो ऑड होगा। तो minus eleven, minus nine, plus nine, eleven, one zero one, minus one और भी कई सारे हो सकते हैं, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो कि सर ऐसी डेफिनेशन अगर बनानी चाहे तो क्या बनाएंगे, तो देखो ऑड नंबर के लिए बताता हूँ क्या होगी। Any integer which is not divisible by two completely, है ना, and leaves a remainder of one is called an odd number. आप ये लिख लेना, ठीक है। वो सिली सा क्वेश्चन हो जाता है इसलिए मैंने लिखी नहीं थी, पर आप में से कुछ छोटे बच्चे भी देख रहे होंगे तो उनके लिए मैंने बता दी। आप वीडियो को पॉज करना या फिर धीरे कम स्पीड में कर लेना, फिर आप लिख लेना सुन के, ठीक है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि सर जो आपने अभी प्रॉपर्टीज़ बताई थी इवन एंड ऑड नंबर के लिए, तो क्या वो इन पे भी काम करेंगे, तो हाँ बिल्कुल करेंगी। इवन एंड ऑड नंबर की जो प्रॉपर्टीज़ थी वो तीन, वो यूनिवर्सल हैं, वो इंटीजर्स पे भी काम करेंगी और नेचुरल नंबर्स पे भी। तो अब इस कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद आप ये कह सकते हो कि जो मैंने सवाल आपसे पूछा था यहाँ पे, ये माइनस थ्री ऑड नंबर है, माइनस एट इवन नंबर है कि नहीं है, तो अब आप कह सकते हो कि यस सर ये माइनस थ्री जो है वो ऑड नंबर है और जो माइनस एट है वो इवन नंबर है। आई होप कि आपको ये चीज़ तो पक्का नहीं पता चली होगी आज, है ना, ठीक है। अगर आपने इतना पढ़ लिया है तो मैं आपसे दो क्वेश्चन और पूछता हूँ, आप उनके जवाब देना, ठीक है। आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ लिया है, अब आपको बनने चाहिए, और अगर बन जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वीडियो पॉज करके लिखना आंसर, ठीक है। और नहीं बन रहे तो मैं आपको आंसर आगे बता ही रहा हूँ वीडियो में। चलो वो सवाल देखो क्या है। पहला सवाल ये है कि 2.6 एक इवन नंबर है या नहीं है, ठीक है। दूसरा सवाल ये है कि 2.7 या फिर 5.1 ले लो, इनमें से कोई एक ऑड है या नहीं, या फिर दोनों। तो बताओ जल्दी से। अगर आपको बन रहा है तो वीडियो को पॉज करो और कमेंट में लिखो, फिर आप अपना आंसर देखना कि आपका जो आंसर है वो सही है कि नहीं, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ भी आया होगा और आपने कमेंट में आंसर लिखा भी होगा। पर इन केस अगर आपको नहीं समझ में आया है तो आप वीडियो को वापस देख लेना, आपको समझ आएगा। मैं आंसर आपको बता देता हूँ। तो देखो यही सवाल थे ना दोनों, 2.6 इवन नंबर है कि नहीं है और 2.7 ऑड नंबर है या नहीं है। तो आंसर है बेटा नो, नहीं है। इसका रीजन क्या है देखो, because 2.6 and 2.7 are not integers. ये मैंने बोला था ना, इस शब्द पे गौर रखना, इंटीजर्स पे। ये दोनों डेसिमल नंबर हैं, डेसिमल लगा है इनके बीच में, फ्रैक्शनल नंबर है, लिखा है ना, दे आर फ्रैक्शनल नंबर्स। तो इसलिए इंटीजर नहीं है, और जो चीज़ इंटीजर नहीं है वो हो ही नहीं सकती इवन ऑड में, उसको क्लासीफाई नहीं कर सकते। तो ये नोट और देखो, also numbers like minus two point five and minus का ten point eight are also not considered as even और ऑड। ये पॉजिटिव नंबर्स थे, डेसिमल वाले, डेसिमल लगा है, यानी कि फ्रैक्शनल नंबर पॉजिटिव में थे, पर अगर नेगेटिव में होते तो वो भी नहीं होते। अब अगर मैं इस कुछ चीज़ को कंक्लूड करूं उससे पहले आप ये देखो, अगर आप में से कोई ये सोच रहा है कि ये जो फ्रैक्शनल नंबर हैं वो फ्रैक्शन कैसे हुए? आप बार बार ये डेसी पॉइंट वाले नंबर को सर फ्रैक्शनल नंबर बोल रहे हो। फ्रैक्शनल नंबर तो पी वाई क्यू के फॉर्म में होते हैं, जैसे कि टू बाई थ्री है ना। फ्रैक्शन, फ्रैक्शन का मतलब आपने क्या पढ़ा होगा अभी, आप सिक्स फिफ्थ क्लास के बच्चे, तो फ्रैक्शन का मतलब ये पढ़ा होगा कि two by three, five by four, ये एक फ्रैक्शन हो गया। तो देखो इसको फ्रैक्शन में कैसे लिख सकते हैं, देखो फ्रैक्शन में ऐसे लिख सकते हैं, 2.6 को मैंने ये लिखा, अब 2.6 को मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी सिक्स बाई टेन, मतलब ये 10 ही क्यों लिखा, क्योंकि ये राइट साइड से देखो तो 1 डिजिट के बाद डेसिमल है, तो यहाँ 10 से डिवाइड कर दोगे तो ट्वेंटी सिक्स बाई टेन ही हो जाएगा, और ये तो एक फ्रैक्शन है पी वाई क्यू के फॉर्म में, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी, अगर नहीं भी आई है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आगे आने वाले वीडियो में इस चीज़ के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब वीडियो के एंड की तरफ बढ़ते हैं। तो ये है कंक्लूडिंग दो लाइंस, क्या है वो? The concept of even and odd is defined for integers only, मतलब Even और ODD का जो कॉन्सेप्ट है ना वो इंटीजर्स तक ही वैलिड है, इसके अलावा कोई और नंबर से वो वैलिड नहीं है, जैसे कि इमेजिनरी नंबर हो गए या फिर फ्रैक्शनल नंबर हो गए, इन पर वैलिड नहीं है। अभी आप ये मत सोचना इमेजिनरी नंबर क्या होते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो बताऊंगा आगे आने वाले वीडियो में सब डिटेल में, आप बस देखते रहना वीडियोस को, ठीक है। और दूसरी चीज़ यही है कि fraction numbers can not be classified into even and odd. ये वाली लाइन याद रखना क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तुमसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ तो नया पक्का सीखने को मिला होगा। I know कि Even and Odd number का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही बेसिक है, पर जो मैंने बताया वो कुछ नया था, I know. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर से लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ठीक है, और छोटे बच्चों के साथ तो ज़रूर, क्योंकि मोटिव मेरा यही है कि आप एक बार पढ़ो, अच्छे से पढ़ो और कंप्लीट पढ़ो, ठीक है, 0 से 1 तक। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching.